तो बेसिकली आज की हमारी इस क्लास में बात करने जा रहे हैं लॉजिकल ऑपरेटर्स। जी हाँ, लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में बात करेंगे। लास्ट क्लासेस में हमने मैथमेटिकल ऑपरेटर जो कि plus, multiply, minus, divide, subtract, power वगैरह के बारे में किया था। ऐसे हम बात करेंगे लॉजिकल ऑपरेटर्स जैसे कि equal, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to and not equal to. Equal, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to and not equal, both are the logical operators. तो ये लॉजिकल ऑपरेटर करता क्या है? जैसे मान लीजिए हमने कुछ यहाँ पे कुछ वैल्यू दिया हुआ है, मुझे पता करना है कि क्या ये ग्रेटर देन फिफ्टी है या नहीं। तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे और ग्रेटर देन फिफ्टी लिख देंगे और नीचे की तरफ एंटर कर देंगे। रिजल्ट हमारा ट्रू या फॉल्स, रिजल्ट हमारा ट्रू या फॉल्स में आएगा। ट्रू कब आएगा? जब कंडीशन फुलफिल होगा, और फॉल्स कब आएगा? जब कंडीशन फुलफिल नहीं होगा। अब यहाँ पे आ, कुछ लोग सोचते हैं इसे इसलिए तो हम इफ लगाते हैं कि इफ, लेकिन ध्यान रखिएगा इफ जो है काम ये नहीं है कि वो ग्रेटर देन फिफ्टी चेक करेगा। इफ का काम है कि इसके अंदर हम ट्रू करते हैं। सिलेक्ट कर लिया कि अगर ये ट्रू हुआ, लॉजिकल टेस्ट में ट्रू हुआ तो ये आपका एक रिजल्ट दे दे, अदरवाइज दूसरा रिजल्ट दे दे। तो बी टू अगर ओके है, बी टू अगर ट्रू है तो ओके, अदरवाइज पेंडिंग, इसका काम है। लेकिन क्या होता है ना कि हम लोग बचाने के लिए, टाइम बचाने के लिए, जगह बचाने के लिए एक साथ दे देते हैं कि यहाँ पे ओके, सॉरी ओके और पेंडिंग और एंटर मार देते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि इसका मतलब ये नहीं है कि जो हमने अभी ऑपरेटर लगाया है this is the part of if, ये इंडिविजुअल है, हमने इफ के अंदर इसको कंबाइंड किया है, हमने इफ के अंदर इसको कंबाइन किया है। ठीक है सर। अब कोई फॉर्मूला कैसे लगाते हैं, एक चीज और देख लीजिएगा कि Excel में जो ट्रू होता है वो आपका वन होता है और जो फॉल्स होता है वो आपका जीरो होता है।
हाँ जी।
इसको साबित भी कर सकते हैं। मैं ट्रू और फॉल्स को आपस में जोड़ूंगा तो रिजल्ट वन आएगा, अगर मैं दो ट्रू कर देता हूँ रिजल्ट ट्रू आएगा और एक ट्रू एक फॉल्स रिजल्ट वन आएगा। इससे साबित होता है कि ट्रू इक्वल टू वन है।
ये ठीक है।
ओके,
इन लॉजिकल फॉर्मूले में सबसे बड़ा इशू मेरे लिए होता है कि कहाँ कोमा लगाना है और किसको इन्वर्टेड कोमा में रखना है।
हाँ, मैं एक चीज भी आपको क्लियर कर देता हूँ।
वो।
सर एक बार रिपीट करेंगे, एक बार दोबारा?
नहीं बेटा, थोड़ा बेटा मम्मी से बनाना तो देखिए, मैं बात कर रहा था कि Excel में ये ट्रू होता है और ये फॉल्स होता है, ठीक है।
हम्म।
साबित कैसे करेंगे? अगर दो, यहाँ पे मैं प्लस किया हुआ, अगर दो ट्रू को प्लस कर दिया रिजल्ट आया ट्रू, एक ट्रू एक फॉल्स का वन आया। तो Excel में ट्रू इक्वल टू वन होता है, फॉल्स इक्वल टू जीरो होता है। अब कोई फॉर्मूला कैसे लगाते हैं, चलिए इसके बारे में जानते हैं। जैसे हमें इफ का फॉर्मूला हम बात करते हैं, ठीक है, कोई फॉर्मूला हम लगाते हैं इक्वल से लगा सकते हैं, हम इसको प्लस से भी लगा सकते हैं। हाँ, हालांकि लगता तो माइनस से भी है शुरुआत, लेकिन माइनस रिजल्ट चेंज कर देता है। तो आप इक्वल लेके फॉर्मूला लिख सकते हो या प्लस लिख के फॉर्मूला लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जनरली हम लोग इक्वल से फॉर्मूला शुरू करते हैं। अब यहाँ पे देते हैं कोई भी फॉर्मूला का लेटर या वर्ड लिखिएगा तो उससे रिलेटेड फॉर्मूला ऑटोमेटिकली फिल्टर होके यहाँ दिख जाएगा, ठीक है।
Recording stopped.
अब इसमें देखिए यहाँ if if arrow जैसे फॉर्मूला दिख रहे हैं, एरो की से फॉर्मूला को ऊपर नीचे कर सकते हैं। करने के बाद आप फॉर्मूला का जो डेफिनेशन है यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ये फॉर्मूला का definition है।
Recording in progress.
बस आप अपना कीबोर्ड का टैब की प्रेस कीजिए और ये आपका लग जाएगा। अब जरूरी है कि टैब की प्रेस करना है, आप डायरेक्ट भी फॉर्मूला लिख के ब्रैकेट ओपनिंग कर सकते हैं या फिर आप सिलेक्ट करके टैब से फॉर्मूला को ओपन कर सकते हैं। अब नीचे देखिए तीन इनपुट्स है। कितने इनपुट्स है? तीन इनपुट्स है, logical test, value true, value false. अब देखिए यहाँ पे हमें तीन इनपुट्स दिया है और तीनों इनपुट कॉमा से सेपरेट है। एक इनपुट देने के बाद दूसरा इनपुट डालने के लिए हमें कॉमा देना होगा, तब दूसरा इनपुट दूसरे जगह पे जाएगा, ठीक है। बिल्कुल सिंपल वे इसका तरीका है। जैसे कि मैंने यहाँ पे दिया कि ग्रेटर देन फिफ्टी, अब मैं बिना कॉमा डाले कुछ डाल दूंगा तो ग्रेटर देन फिफ्टी में लॉजिकल टेस्ट में ही वो कंसीडर करेगा, जिससे आपका फॉर्मूला गलत हो सकता है। इसलिए मुझे दूसरा देने के लिए हमें कॉमा देना जरूरी है। जैसे आप कॉमा देंगे यहाँ आपका ये बोल्ड हो गया। बोल्ड इंडिकेट कर रहा है कि आप जो इनपुट देने वाले हैं वो आपका वैल्यू ट्रू में जाएगा। अब यहाँ पे मुझे कोई रिजल्ट देना है, अब मान लीजिए रिजल्ट नंबर में है तो मैं डायरेक्ट लिख दूंगा, लेकिन रिजल्ट नंबर में नहीं है, टेक्स्ट में है। तो टेक्स्ट को डायरेक्ट, जैसे मान लीजिए ओके है तो मैं डायरेक्ट ओके लिखूंगा तो ये गलत होगा, क्योंकि ओके लिखते हैं विदाउट इन्वर्टेड कॉमा Excel समझेगा कि ओके नाम का कोई रेफरेंस या कोई फॉर्मूला है। इसलिए जब भी कोई टेक्स्ट डालेंगे, एबीसी डालेंगे जो कि कोई रेफरेंस कोई फॉर्मूला नहीं है, वो हमेशा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डालेंगे। अब मेरा वैल्यू ट्रू कंप्लीट हो चुका है तो मैं वापस कॉमा दूंगा तो ये जंप कर जाएगा वैल्यू फॉल्स पे, और यहाँ पे मैं पेंडिंग लिख देता हूँ, और पेंडिंग भी हमारा टेक्स्ट है इसलिए इन्वर्टेड कॉमा में देंगे। तो कहाँ पे कॉमा देना है, कहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा देना है, समझ में आ गया आपको सर?
हम्म।
डाउट इसमें?
हेलो।
हाँ बोलिए, सुन रहा हूँ।
सर, इन्वर्टेड कोमा लगाना जरूरी है क्या?
हाँ मैंने क्या बोला आपको कि अगर आप कोई रिजल्ट या कोई इनपुट दे रहे हैं जो कि टेक्स्ट है, एबीसीडी है, तो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
मान लीजिए मैं इसके डायरेक्ट ओके कर दूंगा तो यहाँ पे नेम का एरर आएगा। क्यों नेम का एरर आया? क्योंकि ओके नाम का वो टेक्स्ट, इसको ओके का टेक्स्ट ये नहीं समझा कि ओके को प्रिंट करना है, ये समझा कि ओके कोई सेल रेफरेंस है या किसी तरह का फॉर्मूला है, और ना सेल रेफरेंस मिला ना इसको कोई फॉर्मूला मिला, तो क्या दे दिया इसने, नेम का एरर दे दिया।
इन्वर्टेड कोमा के जगह ब्रैकेट भी यूज कर सकते हैं।
नहीं, ब्रैकेट अलग चीज हो गया।
सर, इसका रीजन क्या है इन्वर्टेड कोमा का? एग्जैक्टली रीजन क्या है कि ये इसको?
मैंने आपको रीजन बताया ना, जब भी फॉर्मूले के अंदर में कोई अपना टेक्स्ट, कोई नाम हो गया, कोई जगह का नाम हो गया, कोई मैसेज हो गया, कोई प्रोडक्ट का नाम हो गया, ऐसे कुछ नाम अगर देना चाहते हैं, कोई सेंटेंस देना चाहते हैं, तो उसको इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में ही दिया जाएगा। सिंपल सा रूल है।
वो सेपरेट करता है रिजल्ट को।
हाँ ये सैंपल, हाँ बस ये बस इन्वर्टेड कॉमा के अंदर देने से Excel को ये समझ में आ जाता है कि इसके ओके के साथ कुछ नहीं करना है, जैसा वैसा प्रिंट कर देना है। समझ गए? ओके और पेंडिंग के साथ कुछ नहीं करना है, जैसा है वैसा प्रिंट कर देना है, बस इसी चीज को डिनोट करता है। समझ गए सर? ऐसा नहीं होता तो कैसे Excel कैसे आइडेंटिफाई करता कि ए टू जो है एक रेफरेंस है और ओके एक टेक्स्ट है, कैसे आइडेंटिफाई करेगा? आप देख रहे हो कि ए टू जो है हमारे इन्वर्टेड कॉमा में नहीं है ना, क्योंकि एक रेफरेंस है। तो Excel इसी चीज से समझ रहा है कि विदाउट इन्वर्टेड कॉमा मतलब कि ये रेफरेंस है, विद इन्वर्टेड कॉमा मतलब कि टेक्स्ट है, विदाउट इन्वर्टेड कॉमा मतलब कि रेफरेंस, इसका मतलब मुझे इससे रेफरेंस ए टू की वैल्यू एटी फाइव को उठाना है, उसके पास एक काम आ गया। लेकिन इन्वर्टेड कॉमा है, कुछ नहीं करना, जैसा है वैसा प्रिंट करो।
ठीक है सर,
सर मैटर मैं एक सर हेलो
हाँ बोलिए।
सर देखिए, जैसे इसमें आपने फॉर्मूला लिखा ए क्या बोलते हैं ए ग्रेटर देन फिफ्टी, अगर ए की वैल्यू पचास से ज्यादा हो तो आपको ओके आ जाएगा, अगर पचास से
हम्म कम हुआ, पेंडिंग आ जाए।
फॉर्मूला यही है।
जी हाँ जी हाँ, ठीक है।
हम्म?
अब कोई भी फॉर्मूला लगाते हैं ना तो उसके साइंटेक्स्ट मतलब कि जो नीचे इनपुट्स आते हैं कि कितने तरह के इनपुट्स है, उसके भी दो टाइप होते हैं, रिक्वायर्ड और ऑप्शनल। जैसे लॉजिकल टेस्ट आपका रिक्वायर्ड है, जब तक लॉजिकल टेस्ट को नहीं डालेंगे तब तक ये फॉर्मूले से बाहर नहीं निकलने देगा आपको, क्योंकि ये रिक्वायर्ड है। तो जैसे आपने यहाँ पे दिया ग्रेटर देन फिफ्टी किया, देखिए पूरा होगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि value true and value false क्या है, ये आपका ऑप्शनल है। क्या है? ऑप्शनल है। अब इसको डालने की जरूरत नहीं है, आपकी जरूरत है तो डालिए, अदरवाइज नहीं डालिएगा तो इसका डिफॉल्ट रिजल्ट देखिए फॉल्स है आ गया। कई बार इसकी जरूरत पड़ती है हमें, राइट सर। अब चलिए कुछ इफ के एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे नेम ले लिया और इसको ड्रैग कर देते हैं और मेरा नेम कई बार रिपीटेड है, तो हमने क्या किया, इसको शॉर्ट कर दिया। शॉर्ट करने के बाद क्या हुआ कि जितने भी नेम था जो मिक्सअप था वो यहाँ पे एक सीक्वेंस में शॉर्ट हो गया। अब मुझे क्या करना है कि पहले नेम के आगे यू लिखना है, बाकी नेम के आगे डी लिखना है। जैसे देव पहला है तो you, otherwise D लिखना है। ठीक है सर। तो इसके लिए हम यहां लिखेंगे कि if if अगर सामने वाली वैल्यू is equal to सामने की ऊपर वाली वैल्यू, दोनों आपस में बराबर है, इसका मतलब डुप्लीकेट है, तो डी शो कर दे।
ठीक है।
बराबर नहीं है मतलब कि फर्स्ट है, मतलब कि यूनिक है। सिंपल सा फॉर्मूला लगाया मैंने कि if A two is equal to A one ऐसा हो तो डी अदरवाइज you. अब डी यू क्या है? टेक्स्ट है, इसलिए इसको हमने डबल कोटेशन मार्क मतलब कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डाला। अब यहाँ पे एंटर करेंगे और आप जानते हैं कि जब भी कोई फॉर्मूला को हम ड्रैग करते हैं तो अपना रेफरेंस चेंज करता है। जैसे कि यहाँ पे ए थ्री से ए टू हो गया और ये दोनों आपस में बराबर है, इसलिए ये डी को शो करेगा। ओके, समझ गए सर? ये फॉर्मूला समझ में आया आप लोगों को?
हम्म।
चलिए अब मुझे यहाँ पे ईडी नहीं करना, मुझे सीक्वेंस नंबर देना है कि वन टू थ्री फोर, वापस वन टू थ्री फोर। मैं जैसे नाम चेंज हो रहा है ना, ऐसे सीक्वेंस हमारा एक से स्टार्ट हो रहा है, तो हर को एक सीक्वेंस नंबर देना है। तो मैंने क्या किया, यहाँ लिखा कि इफ सामने वाली वैल्यू बराबर है अपने ऊपर वाली वैल्यू से, तो हमें सीक्वेंस बना बढ़ाना है। तो हमने बोला कि ऊपर वाली वैल्यू में प्लस वन कर दो, अदरवाइज <coughs> वन से स्टार्ट कर दो। यहाँ पे अजीत और नेम बराबर नहीं है तो ये क्या करेगा, वन से सीक्वेंस को स्टार्ट कर देगा। लेकिन जैसे मैं यहाँ ड्रैग करूंगा, ड्रैग करते ही यहाँ क्या हुआ कि A three equal to A two, ये दोनों आपस में बराबर है, तो ये क्या करेगा कि सी टू मतलब इसके ऊपर वाली वैल्यू में प्लस वन कर देगा और नीचे की तरफ पूरा ड्रैग करेंगे तो कुछ इसी तरह से आएगा। अगर अब सीरियल नंबर की बात चल रही है तो ऑटोमेटिक सीरियल नंबर जनरेट किया जा सकता है। जैसे मेरे पास एक data एंट्री है, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे वन लिखता हूँ और यहाँ पे पूजा देता हूँ, नेम देता हूँ, मान लीजिए मैंने पुणे दे दिया। फिर वापस मैं टू लिखता हूँ और फिर नेम देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मुझे बार बार इस तरह से ना करना पड़े, मेरा सीक्वेंस नंबर ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाए जैसे ही नेम कॉलम में मैं कोई नेम डालूँ। तो यहाँ हम फॉर्मूला लगाएंगे कि इफ सामने वाली वैल्यू, सामने वाला सेल जो है वो ग्रेटर देन जीरो है। अब ग्रेटर देन जीरो क्यों समझे करिए हमने, <coughs> किसी भी सेल के अंदर में अगर कोई वैल्यू टाइप है, it means वो जीरो से बड़ा है। ब्लैंक को बाय डिफॉल्ट Excel जीरो समझता है। ऐसा हो तो मैंने बोला कि ऊपर वाली वैल्यू में प्लस वन कर दो, अदरवाइज ब्लैंक। अब यहाँ पे देखिए मैंने इन्वर्टर कॉमा ओपन किया, क्लोज किया, इसका मतलब हो गया कि वो कुछ नहीं प्रिंट करना है, तो ब्लैंक प्रिंट करेगा। देखिए ब्लैंक किया ना। अब इसको नीचे तक ड्रैग करके रख देंगे तो किसी को पता नहीं चलेगा कि इसमें फॉर्मूला लगा हुआ है। देखिए जैसे ही इस पे हम नाम डालेंगे, जैसे हमने ओम डाला, यहाँ पे इंदर डाला, महेश, सीक्वेंस हमें बनता जा रहा है। समझे सर? ये फॉर्मूला क्लियर है? कोई डाउट इसमें?
अंकित जी कोई डाउट इसमें
सर एक एक बार अ, जरा और बता दीजिए ये वाला।
बताइए, देखिए क्या दिक्कत है इसमें, फॉर्मूला सामने आपका लगा हुआ है।
H three greater than zero G two plus one, ये
H three greater than zero मतलब एच कॉलम की थ्री सामने वाली वैल्यू अगर जीरो से बड़ा है, मतलब कि कुछ टाइप किया हुआ है, कुछ टाइप किया हुआ तो जीरो से बड़ा होगा, तो जहां फॉर्मूला लग रहा है वो अपने ऊपर में प्लस वन कर देगा, मतलब सीक्वेंस को कंटिन्यू कर देगा।
then इसको हमने, ठीक है, तो इसको हमने इन्वर्टेड कोमा में नहीं लिया जी टू प्लस वन को।
<clears throat> इन्वर्टर कॉमा में किया कि फॉल्स अगर नहीं देंगे तो कि यहाँ जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पे फॉल्स नहीं देते, इसको छोड़ देते हैं, तो ये क्या आएगा, डिफॉल्ट क्या लिखा हुआ आएगा, फॉल्स लिखा हुआ आएगा।
ठीक है,
अच्छा लगेगा सर?
नहीं इसको नहीं कह रहा मैं, ये जी सिक्स प्लस वन जो लिखा हुआ है ये भी तो इन्वर्टेड कोमा में आना चाहिए ना, जो रिजल्ट
सर आपको आप समझ नहीं पाए ना, हमने इन्वर्टेड कॉमा किसको बताया है, हमने बोला कि इन्वर्टेड कॉमा में टेक्स्ट आएगा, क्या आएगा, टेक्स्ट।
टेक्स्ट।
क्या जी सिक्स आपका टेक्स्ट है?
अच्छा नहीं, नंबर
नहीं नहीं टेक्स्ट नहीं है सर, वो कोई इशू नहीं है। आपने कहाँ पे लगाया ये बता दीजिए, बाकी तो सब समझ में आ गया। लगाया कहाँ पर ये वाला आपने जी को
जी टू तो एक कॉलम है ना, G column and two number row,
ये बता दीजिए बस। जी जरूर।
समझे?
मीन्स अगर यहाँ पे यहाँ पे नंबर्स होगा तो नहीं लगेगा इन्वर्टेड कोमा, टेक्स्ट होगा तो लगेगा।
हाँ, नंबर और देखिए नंबर और address, cell address A one B one C one जो होता है सेल एड्रेस होता है।
हाँ,
सेल एड्रेस हो या कोई फॉर्मूला हो या फिर किसी तरह का नंबर हो, उसमें इन्वर्टेड कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा सिर्फ टेक्स्ट पे लगता है। किस पे लगता है?
टेक्स्ट में,
टेक्स्ट।
टेक्स्ट पे।
टेक्स्ट में
टेक्स्ट के अलावा किसी चीज पे नहीं लगता है, बस ये चीज जान लीजिए।
ठीक है, ठीक है सर,
इन्वर्टेड कॉमा कहाँ लगता है? टेक्स्ट।
टेक्स्ट में सिर्फ।
अगर टेक्स्ट नहीं है तो इन्वर्टेड कॉमा नहीं लगेगा, समझ गए? और यहां तो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं ना सर, हमें क्या करना है, हमें करना है कि भाई ऊपर वाली वैल्यू में प्लस वन करके सीक्वेंस को आगे बढ़ाना है, यही करना है ना काम हमारा,
हम्म, हाँ जी,
हम्म हम्म हम्म। ओके।
क्या सर? तो हमें इस काम को कब करना है, जब सामने कोई वैल्यू हो।
समझ गया सर।
अगर नहीं तो मैनुअली आप टाइप करते जाएंगे और इसको ड्रैग करते जाएंगे, टाइप करते जाएंगे, ड्रैग करते जाएंगे। तो हमने इस पे कंडीशन लगा दिया कि भैया तुम ऐसे ही पब्लिकली सीरियल नंबर को ना डालो, यहीं पे आप क्या करो कि इफ अगर सामने वाली वैल्यू मतलब कि H three is greater than zero है तो यहाँ पे G one plus G two plus one कर दो। अब यहाँ पे ये भी देना होगा ना कि भैया ठीक है अगर जीरो हुआ तो क्या करूंगा, तो यहाँ पे हमने बोला कि ब्लैंक कर दो, मतलब कि कुछ इन्वर्टर कोमा में कुछ डालना है लेकिन कुछ डालो मत, समझे?
ओके।
तो क्या हो गया, ब्लैंक हो गया, वी टेक्स्ट कैटेगरी का ब्लैंक हो गया। अब इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो हमको हमारा जो फॉर्मूला था G one G two plus one वो चलेगा, लेकिन एक कंडीशन के साथ कि जब इसके सामने वाली वैल्यू में कोई data होगा तो। समझ गए?
ओके।
हाँ जी सर।
समझ में आ गया ना सर आपको? अब
हाँ जी।
अब ऐसे समझ में नहीं आएगा, आपको कुछ चीजें करनी पड़ेगी। आप जो है अपने मन से, क्योंकि मैं दूंगा तो हो सकता है पता नहीं आप कर पाए नहीं कर पाए, आप अपने सोच से अपने नॉलेज से मुझे दस इफ के एग्जाम्पल, सिंपल ही पर दस इफ के एग्जाम्पल मुझे बना के भेजिए, ठीक है। और साथ में अगर दस इफ का एग्जाम्पल बना लेते हैं तो एक रिसर्च करना है। अभी जैसे कि सीक्वेंस नंबर आ तो रहा है, लेकिन मान लीजिए मैं एक गैप कर दिया और यहाँ पे मैं लिख दिया इंदर, तो यहाँ पे एरर आएगा। अब आपको इस फॉर्मूले को मॉडिफाई करके ऐसा फॉर्मूला तैयार करना है कि अगर अब ब्लैंक होता है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे सेवन आ जाए, ठीक है। हमने फॉर्मूला तो बना, लेकिन फॉर्मूला में एक कॉज लग गया कि भाई अगर आपने एक सेल, एक ब्लैंक सेल इसकी एक सेल स्किप किया, अगर एक रो स्किप किया तो अगली रो में आपका नंबर कंटिन्यू नहीं होगा, क्या हो जाएगा, एरर हो जाएगा,
हम्म। हम्म।
ठीक है। समझ गया सर?
हाँ जी सर।
चलिए इसको बनाइए और भेजिए, और फॉर्मूला को थोड़ा सा स्लो पढ़िए।